नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप सभी देख रहे हैं Job Alert Guru. Jan Aadhaar card एक पारिवारिक आईडी है। इस आईडी से करोड़ों रुपए वितरण किए जाते हैं। कार्ड एक है लेकिन फायदे अनेक हैं। अगर आपका जन आधार कार्ड नहीं बना हुआ है तो आप अपना जन आधार कार्ड बिल्कुल फ्री में बना सकते हैं। जन आधार कार्ड एक राशन कार्ड है जिससे आर्थिक सहायता दी जाती है। जन आधार कार्ड से ही सरकारी भर्तियों में ऑनलाइन फॉर्म भरे जाते हैं। जन आधार कार्ड से ही जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र बनाए जाते हैं। जन आधार कार्ड से राजस्थान की सभी सरकारी योजनाओं का फायदा मिलता है। जन आधार कार्ड में हाल ही में आपके गांव में कितने लोगों को आर्थिक सहायता दी गई है, ये सूची आप महीने के अनुसार इस तरह से देख सकते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि जन आधार कार्ड से किन किन परिवारों को आर्थिक सहायता दी गई है, ये सूची आप कैसे देख सकते हैं, तो आप हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहिए। जन आधार कार्ड बनाने के लिए चार डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता होती है। परिवार का राशन कार्ड होना चाहिए और राजस्थान राज्य का मूल निवासी होना चाहिए। परिवार की महिला मुखिया एवं सभी सदस्यों के आधार कार्ड भी अपलोड किए जाते हैं। साथ ही परिवार की महिला मुखिया के नाम से एक बचत खाता भी होना चाहिए। साथ ही जन आधार कार्ड में जुड़ने वाले सभी सदस्यों की एक एक फोटो भी होनी चाहिए। जन आधार कार्ड एक परिवार की डिजिटल आईडी है जो महिला मुखिया के नाम से बनती है, जिस पर परिवार का पहचान संख्या दिया जाता है। संपूर्ण राज्य में एक सौ इक्यानवे पॉइंट जीरो एक लाख जन आधार कार्ड बन चुके हैं, यानी कि इतने परिवारों का जन आधार कार्ड बन चुका है और जिसमें सात सौ उनचालीस पॉइंट चौबीस लाख सदस्य जुड़े हुए हैं, यानी कि एक सौ इक्यानवे पॉइंट जीरो एक लाख जन आधार कार्ड में सात सौ उनचालीस पॉइंट चौबीस लाख सदस्य जुड़े हुए हैं। अब हम बात करने वाले हैं कि इस जन आधार कार्ड से अभी तक कितने रुपए दिए जा चुके हैं। तो नगद और गैर नगद लाभ की हम बात करें तो एक सौ चौदह पॉइंट बासठ करोड़ रुपए नकदी और गैर नकदी दिए जा चुके हैं। वहीं बैंक खातों में हम बात करें तो पचपन हजार एक सौ छह पॉइंट जीरो आठ करोड़ रुपए सीधे जन आधार कार्ड लाभार्थी के खाते में भेजे गए हैं। जन आधार कार्ड एक परिवार की डिजिटल आईडी है जिस पर एक साइड में महिला मुखिया का फोटो होता है, महिला मुखिया की डिटेल होती है। दूसरी साइड में परिवार के जितने भी सदस्य हैं उन सब के नाम और व्यक्तिगत पहचान आईडी दी जाती है। जन आधार कार्ड से पढ़ाई करने वाले बच्चों को छात्रवृत्ति मिलती है। साथ ही जन आधार कार्ड से पेंशन मिलती है। जन आधार कार्ड से ही राशन मिलता है। जन आधार कार्ड से ही किसानों को सब्सिडी दी जाती है। जैसे लाभान्वित किसान है ग्यारह पॉइंट सत्तावन लाख अतिरिक्त अनुदान दिया गया इस बार सात सौ तिरालीस पॉइंट अड़तीस करोड़ रुपए। और लगभग राज्य में शून्य बिल के किसान है सात पॉइंट इक्कीस लाख, यानी कि किसानों को बिजली बिल शून्य आता है, इनको कोई भी बिजली के बिल का पैसा जमा नहीं करवाना होता है। जन आधार कार्ड से मुख्यमंत्री राजश्री योजना के अंतर्गत पचास हजार रुपए जो प्रत्येक बालिका को दिए जाते हैं वो जन आधार कार्ड से ही दिए जाते हैं। साथ ही बालिकाओं को स्कूटी हो या फिर लैपटॉप हो या फिर आर्थिक सहायता हो, ये सब कुछ जन आधार कार्ड से ही दिया जाता है। और इस बार जन आधार कार्ड से मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत एक करोड़ पैंतीस लाख चिरंजीवी परिवारों को, महिला मुखियाओं को तीन साल तक के लिए फ्री में इंटरनेट दिया जाएगा। साथ ही एक फ्री में स्मार्टफोन भी दिया जाएगा। जन आधार कार्ड वाले परिवार अब चिरंजीवी योजना का भी फायदा ले सकेंगे। एक जन आधार कार्ड से दस लाख रुपए तक निःशुल्क बीमा का फायदा मिलेगा, यानी कि प्रत्येक परिवार का दस लाख रुपए तक स्वास्थ्य संबंधित इलाज है वो फ्री होएगा। साथ ही शहरी क्षेत्र में पाँच सौ एक रुपए में पट्टा भी बनवा सकते हैं। प्रशासन शहरों के संग अभियान चल रहा है और इस अभियान के तहत शहरी क्षेत्र में पाँच सौ एक रुपए में पट्टा बनवा सकते हैं। जन आधार कार्ड से ही अब आपको राशन मिलेगा। यानी कि पहले राशन कार्ड से राशन मिलता था, लेकिन अभी राशन कार्ड को जन आधार कार्ड से सीडिंग कर दिया गया। अब जन आधार कार्ड से ही आपको राशन मिलेगा। जन आधार कार्ड में जितने सदस्य हैं उन्हीं के आधार पर राशन दिया जाएगा। और one nation one ration card योजना के अंतर्गत राशन कार्ड में जुड़े हुए सभी सदस्यों के आधार राशन कार्ड से जुड़े हुए होने चाहिए और जन आधार कार्ड में भी सभी सदस्यों के आधार नंबर जुड़े हुए होने चाहिए, ताकि one nation one ration card योजना के अंतर्गत पूरे भारत में आपको कहीं पर भी राशन मिल सके। अब जन आधार कार्ड से भी पेंशन मिलेगी, यानी कि अब आपको ऑफलाइन फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है। अगर जन आधार कार्ड में महिला की उम्र पचपन वर्ष हो चुकी है, अगर पुरुष की उम्र अट्ठावन वर्ष हो चुकी है, तो वृद्धावस्था पेंशन योजना के लिए अब आप जन आधार कार्ड से ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं और ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद में ही आपको अगले महीने से पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी। यानी कि अब पूरा डिजिटल हो गया, जन आधार कार्ड से ही आपको पेंशन मिलेगी। जन आधार कार्ड से जुड़ी हुई एक महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को बता दें कि जन आधार कार्ड में नाम, पिता का नाम, date of birth, mother's name एक ही बार आप अपडेट कर सकते हैं। अब हम आप सभी को बताने वाले हैं कि इस महीने में आपके गांव में या फिर आपके शहर में कितने ऐसे परिवार हैं जिनको जन आधार कार्ड से इस महीने में आर्थिक सहायता या फिर किसी अन्य प्रकार का कोई फायदा दिया गया या फिर नहीं दिया गया। इस सूची को देखकर आप हमें कॉमेंट करके बताएं कि आपको भी जन आधार कार्ड से कोई आर्थिक सहायता या फिर अन्य कोई फायदा दिया गया या फिर नहीं दिया गया। तो यहाँ पर सबसे पहले हम ग्रामीण की दिखाने वाले हैं, तो यहाँ हमने ग्रामीण सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद में आपका कौन सा जिला है वो जिला सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में जिसकी भी सूची देखनी है, पंचायत समिति, ग्राम पंचायत और अवधि यहाँ पर मिलेगी आपको 2022 पी वन सेलेक्ट कर लेना है। यानी कि ये फिलहाल चल रहा है और महीने वाइज यहाँ पर डिटेल दिखाई जाती है कि जन आधार कार्ड से आपकी ग्राम पंचायत में या फिर वार्ड के अनुसार कितने परिवारों को फायदे दिए गए हैं, क्या-क्या लाभ दिए गए हैं। और यहाँ पर सब कुछ सिलेक्ट करने के बाद में आपको खोजे पर क्लिक कर देना है। आगे हम आपको बताने वाले हैं कि सरकारी योजना का फायदा लेने के लिए आपको किस तरह से कहाँ से ऑनलाइन फॉर्म भरवाना चाहिए। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पीडीएफ में एक सूची आ जाएगी। इस सूची को आपको डाउनलोड कर लेना है। बिल्कुल ये लेटेस्ट सूची है, आप अपनी ग्राम पंचायत वार्ड के अनुसार चेक कर सकते हैं कि जन आधार कार्ड से आपके गांव में कितने परिवारों को कौन-कौन सी योजनाओं में फायदे दिए गए हैं। और ये सूची ओपन हो चुकी है। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि आपके गांव में या फिर ग्राम पंचायत में कितने परिवारों को क्या-क्या फायदे दिए गए हैं, कौन-कौन सी योजनाओं में फायदे दिए गए हैं। यहाँ पर बिल्कुल आपको लिस्ट मिल जाएगी। अगर आप भी अपने जन आधार कार्ड नंबर से इस लिस्ट में सर्च करना चाहें तो कर सकते हैं। इस महिला को चौदह सौ रुपये दिए गए हैं और इस जन आधार कार्ड महिला मुखिया परिवार को पाँच हजार रुपये दिए गए हैं। ये सभी जो फायदे दिए गए हैं ये सब के सब जन आधार कार्ड से ही दिए गए, चाहे छात्रवृत्ति हो या फिर पेंशन हो या फिर कोई अन्य योजना हो, सबका फायदा जन आधार कार्ड से ही दिया गया। तो इस तरह से ये सूची चेक कर सकते हैं कि आपके जन आधार कार्ड में हाल ही में इस महीने में कितने परिवारों को क्या-क्या फायदे दिए गए। ये सूची अगर आप देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी।
वहां पर आपको हमने जो बताया इसी तरह से डिटेल सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आप अपने ग्राम पंचायत की सूची देख सकते हैं। अगर आपको अभी तक जन आधार कार्ड से किसी प्रकार का कोई फायदा नहीं मिला है, अगर आप सरकारी योजनाओं में फायदा लेना चाहते हैं जन आधार कार्ड से, तो आपको अपने नज़दीक किसी भी ई पर जाना है और सरकारी योजनाओं में जिस योजना के लिए आप पात्र हैं उसमें ऑनलाइन फॉर्म भरवाना है और आप भी अपने जन आधार कार्ड से सरकारी योजनाओं में फायदा ले सकते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि सरकारी योजना कौन कौन सी है तो यहाँ पर हम आप सभी को लिस्ट दिखाने वाले हैं। बेरोजगारी भत्ता भी आप जन आधार कार्ड से ले सकते हैं और राज्य सरकार के द्वारा जितनी भी सब्सिडी योजनाएं चलाई जा रही है उन सब का भी जन आधार कार्ड से फॉर्म भरकर सब्सिडी ले सकते हैं। हम बात करें कि जन आधार कार्ड से राज्य की कितनी सरकारी योजना का फायदा आप ले सकते हैं, तो यहाँ पर पूरी लिस्ट दी गई है कि राज्य में फिलहाल कितनी सरकारी योजनाएं हैं। तो टोटल 325 सरकारी योजनाएं हैं जिनका फायदा आप जन आधार कार्ड से ले सकते हैं। और राज्य सरकार इन्हीं योजनाओं में लाखों लोगों को करोड़ों रुपए उनके बैंक खाते में डायरेक्ट ट्रांसफर करती है। उम्मीद करते हैं आप भी समझ गए होंगे कि जन आधार कार्ड से आपको कितनी सरकारी योजनाओं का फायदा मिल सकता है और कौन-कौन सरकारी योजनाओं में फायदा ले सकते हैं। उम्मीद करते हैं साथियों आज आप समझ गए होंगे कि जन आधार कार्ड से आपको कितनी सरकारी योजनाओं में फायदा मिलता है और अभी तक राज्य सरकार ने कितने करोड़ रुपए जन आधार कार्ड से दिए जा चुके हैं। अगर आपके मन में सवाल विचार तो आप मेरे निसंकोच कमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से रिप्लाई किया जाएगा। साथ ही में कमेंट करके बताएं जन आधार कार्ड से आपको क्या फायदा मिला है। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद साथियों, thanks for watching. आपका दिन शुभ हो, जय हिंद, वंदे मातरम।